हुकूमत का इस वक्त जो प्लान लग रहा है वो लग रहा है कि they're moving towards herd immunity. अब हर्ड इम्यूनिटी का जो कॉन्सेप्ट है उसमें सत्तर फीसद इन्फेक्ट होंगे, पाँच ऑलमोस्ट थ्री टू फाइव परसेंट को वेंटिलेटर्स की ज़रूरत पड़ेगी, दो परसेंट जो है पॉपुलेशन के मर जाएंगे। दो परसेंट अगर मरेंगे तो तीस लाख का ये फिगर है, पचहत्तर लाख वेंटिलेटर्स को जो है वो ज़रूरत पड़ सकती है। क्या हम इस चैलेंज के लिए रेडी हैं सर?
कोरोना को बदनाम ना करें, उसकी वजह है कि बहत्तर साल से या तिहत्तर साल से कोरोना टाइम्स ही चल रहा है। उसका नाम पहले कुछ और था, फिर कभी कुछ और होता है, फिर कभी कुछ और होता है, कभी रोटी कपड़ा मकान होता है, कभी शराफत की सियासत, कभी वोट को इज्जत दो होता है। ये एक मुस्तकिल सिलसिला है। इस मुल्क के मुकद्दर में कोरोना कोरोना के अलावा अब तक मुझे तो नहीं समझ आई। I am in my mid sixties, मैंने जब से होश संभाला है मैं एक के बाद दूसरा कोरोना देख रहा हूँ। पहली बात। बाकी जैसी परफॉर्मेंस चल रही है हमारी मौजूदा गवर्नमेंट की, उसके बाद इतना जो वाज़ेह दुश्मन थे आपके सत्तर बहत्तर साल में, गुर्बत थी, जहालत थी, रूल ऑफ लॉ नहीं था, आ, मतलब था क्या? तो आप अपने विजिबल दुश्मनों के साथ तो लड़ नहीं सके, उनका आप कुछ नहीं बिगाड़ सके, आप इस मुल्क में लिटरेसी रेट का कख नहीं कर सके, आपने और किस चीज़ का, किस विलन का आपने क्या बिगाड़ लिया जो इन हालात में आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि जी बड़ी तोप किस्म की परफॉर्मेंस होगी? कुछ भी नहीं होगा। ये घोंघलों से मट्टी झाड़ी झाड़ी जाएगी और झाड़ी जा रही है। डेस्परेशन में इधर उधर हाथ पांव जो जिसकी समझ में आएगा। इस मुल्क का हाल तो देखें।
हालात इस वक्त पूरी दुनिया के इसी तरह के हैं। एक नई जो है ये आफत है, एक नई वबा है, हमें नहीं पता इसे किस तरह डील करना है, लेकिन कम अज़ कम ये एक जो एक हमारे मुल्क में जो कन्फ्यूजन नज़र आ रही है वो मल्टीपल उसके जो हैं वो फैसेट्स हैं, और उसकी वजह से उस पर हम देख रहे हैं कि कंफ्यूजन तो है ही, साथ साथ बुरी तरह से सियासत भी हो रही है, जिसकी हमें आ, अगले दिन जो आ, जिस जिसका रद्द अमल जो है जो अगले दिन सुप्रीम कोर्ट से जो जजमेंट आई है उसमें नज़र आया कि जब विफाक और सूबे इनडिसाइसिव एटीट्यूड रखेंगे तो फिर इंटरवेंशन होगी, और फिर कोई उसको कहेगा जी जुडिशल एक्टिविज्म हो रही है, कोई जो भी कोई और नाम देगा, लेकिन जो आपके करने के काम है वो आप नहीं कर रहे तो फिर किसी ने तो करने हैं सर।
बड़ी खूबसूरत बात की, आपके मुंह में घी शक्कर मुबारक हो। अल्लाह आपकी ये जो ये जो मलफूफ किस्म की एक दुआ है, अल्लाह उसको सुन ले। एक बात मैं अर्ज़ करूं, this is a society of sub men and manimals. In between the lines वाली बात कोई नहीं है, बहुत ऑब्वियस है। बट बेसिकली ये बात जो मैंने की है, मैं पूरी जिम्मेदारी से, ये तातारियों के नरगे में आए हुए बगदाद का हम शक्ल है ये मुआशरा।
और कौन जिम्मेदार है मुझे बताएं तो सही। सियासतदानों का रवैया देख लें, नीचे क्राइम देखें किस किस्म का। और रमज़ानुल मुबारक में और इतने खौफनाक भयानक एक क्राइसिस में भी ये मुमकिन है? ये मतलब दस पंद्रह बीस महीने दो महीने का ब्रेक ले लो। मासूम बच्चों के साथ उसी तरह वो जातियाँ हो रही हैं, वो अब्यूज़ उसी तरह जारी है, महंगाई उसी तरह जारी है, वो अपना ज़ख़ीरा अंदोजी उसी तरह जारी है।
एब्सोल्युटली।
अलीम खान बेचारा पागल हो गया है, वो इनके गोदामों पे छापे मार मार के चोरों के गोदामों से निकालने के लिए उसी तरह मिलावट जारी है। चंद दिन पहले चंद दिन पहले था कि पंजाब में लाहौर नंबर वन है गंदे और गलीज दूध के मामले में, और दूध भी पानी में मिलावट नहीं, पानी, पानी की मिलावट नहीं करते जालिम के बच्चे, केमिकल्स उसमें चलाते हैं। तो आप मुझे नहीं, मे, मेरी नहीं समझ में आ रही कि आप किस माशरे में किन बातों पे आप परेशान हो रहे हो।
तो पंजाब गवर्नमेंट का फ्यूचर क्या होगा? बिकॉज पंजाब गवर्नमेंट एक बहुत वीक फुटिंग पे इस वक्त खड़ी है। पंजाब गवर्नमेंट का फ्यूचर आप क्या देखते हैं? क्या पंजाब में तब्दीली आ सकती है?
डॉक्टर साहब मैं आपको एक बात बताऊं, मेरा बहुत ज़्यादा कंसर्न, बहुत ज़्यादा परेशानी मैंने चंद दिन पहले रखा है कि परवरदिगार को ऐसी सूरत निकाल दे कि मेरी नस्ल मरने से पहले, वाइप आउट होने से पहले इसकी डायरेक्शन ठीक होते देख लें। ये जिस्मों पे लिबास हैं, रूहें नंगी हैं। यहाँ आप कह रहे हो कि मुस्तकबिल ये इसका पंजाब का, पाकिस्तान का आप देखो तो सही हालात क्या हैं। हिंदुस्तान देखो, उनके अज़ाइम देखो, उनके इरादे देखो, उनकी हरकतें देखो, उनके कमाल है भाई। अपने अंदर के हालात देखो, आपकी इकॉनमी वो टोटली फ्रैक्चर्ड, सही सही कसर कोरोना ने निकाल दी है, ना कुछ सारा ना पैर है ना गवर्नमेंट की रेट है। कौन सी चीज़ है मुझे बताएं सीधी आपकी। एक और बात मैं आपको अर्ज़ करूं कि जब इक़्तिदार मिलता है ना तो फाइनली नवाज शरीफ साहब जैसे जो कारोबारी कुछ भी नहीं है, कारोबारी भी मामूली से बी क्लास, बल्कि माइनस भी कहना चाहिए। ये कोई कोई बिरला टाटा, कोई सैगल, तो कोई हबीब, ये ये लेवल तो नहीं था, बी क्लास किस्म के कारोबारी थे। उनको भी इक़्तिदार मिले तो पहले ताबेदारी करके, मतलब यूँ बुलाता था जनरल गुलाम जी ने ऐसे, ठीक है, स्टिक का इशारा करते थे जनरल हमीद गुल, मुझे ज़ाती तौर पर पता है, तो बिल्कुल ही सहम जाते थे, ठीक है। कुल्ला उठा के बहरे का <coughs> जब पहली दफ़ा चीफ मिनिस्टर बने तो बड़ा क्यूरियोसिटी थी लोगों में कि यार किसकी लॉटरी निकलेगी। तो गवर्नर साहब, गवर्नर हाउस में ये हज़ार दफ़ा छप चुका है, मैं कोई बात ऐसी नहीं कर रहा। तो गवर्नर गुलाम जिलानी ने वेटर को बुलाया, वो करीब आया तो उसका कुल्ला जो भी होता है वो तुर्रा सा, वो उठा के नवाज शरीफ के सर पे रख दिया। मैसेज चला गया लोगों को, without uttering a single word he explained the whole situation. तो इस तरह का बंदा भी जब उसे थोड़ा सा ये वहम हुआ, इंजेक्शन अंदर गया ना।